हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए स्टार्ट करते हैं सिक्सटीन ऑफ नवंबर का पहला एडिटोरियल, और उससे पहले थोड़ी सी जानकारी एप्लीकेशन Ashish Classes के बारे में। ये एप्लीकेशन डाउनलोड किया जा सकता है सीधा प्ले स्टोर से या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया है वहां से, ठीक है। इस एप्लीकेशन पर बहुत सारे पेड कोर्सेज हैं, जिनमें से एक कोर्स ये वाला कॉमन एरर वाला बैच, इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं कॉमन एरर क्वेश्चंस की। इसके अतिरिक्त एक बैच है हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन का, एक बैच है zero to advance level grammar का। इसके अलावा यहाँ पर कुछ ई बुक्स उपलब्ध हैं, क्लोज टेस्ट पैराजम्बल का बैच है, एडिटोरियल का बैच है, सभी के डेमो वीडियोस यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो पहले डेमो वीडियो देखें, उसके बाद में आप इसे बाई कर सकते हैं। Ashish Classes एप्लीकेशन है और Ashish Classes ही Telegram चैनल का नाम है, इस पर भी आप जुड़ जाएं। यहाँ पर आपको हर संडे एक न्यूज़पेपर मिलेगा, साथ में जिन वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचता है उस वीडियो का लिंक यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाता है, सीधा यहाँ से आप वीडियोज एक्सेस कर पाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का एडिटोरियल। टाइटल आपको दिया है एक्सेप्शन टू द रूल। देखिए, एक्सेप्शन जो शब्द है इसका मतलब होता है अपवाद, और एक्सेप्शन के साथ में प्रेपोजिशन लगेगा टू, कि अपवाद है तो किसका है। अब रूल का अपवाद है कि एक रूल बना दिया कि भी, आ, सीबीआई है या ईडी है, उसके डायरेक्टर्स हैं <coughs> वो इतने समय तक इस पद पर रहेंगे। अब उस रूल का आपने एक अपवाद बना दिया कि कभी आपको लगा कि ये व्यक्ति हमारे फेवर में काम कर रहा है तो उसके आपने समयावधि बढ़ा दी संशोधन करके नियमों में, उसी को लेकर ये आर्टिकल लिखा गया है। तो एक्सेप्शन टू द रूल का मतलब है अपवाद, और अपवाद किसका, रूल का। तो एक बात काम की यहाँ पे सीखने योग्य ये है कि एक्सेप्शन के साथ में आपको टू का प्रयोग करना है। द न्यू लॉ, जो नया कानून है, ऑथराइजिंग, वो कानून जो अधिकृत करता है किसको, एन एक्सटेंशन, एक्सटेंशन का मतलब विस्तार, of the services of the heads of the Central Bureau of Investigation and the Enforcement Directorate. तो ये एक्सटेंशन देता है किसका, सेवाओं में। सेवाएं किसकी, जो हेड्स होते हैं सीबीआई के और ईडी के डायरेक्टर्स है ना, ये जो ईडी है प्रवर्तन निदेशालय है, उसके जो हेड हैं, तो उनके सेवाओं में जो एक्सटेंशन देता है वो नया कानून। और कब तक, अनटिल दे कंप्लीट, जब तक कि वो कंप्लीट ना कर लें, a total tenure of 5 years, कम से कम 5 साल तक का एक्सटेंशन, जब तक कि 5 साल पूरे ना करें तब तक का एक्सटेंशन मिल जाएगा। वैसे 2 साल के लिए सर्विस होती है ये, लेकिन नया जो कानून प्रस्तुत किया गया है उसके अकॉर्डिंग 5 साल तक ये उस पद पर बने रहेंगे। तो ये जो नया लॉ है इसकी वर्ब है विल सीरियसली कॉम्प्रोमाइज। तो ये विल कॉम्प्रोमाइज वर्ब है, सीरियसली एडवर्ब है। विल कॉम्प्रोमाइज का मतलब है ये नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। ये नुकसान पहुंचाएगा किसको, ऑटोनॉमी को। ऑटोनॉमी मतलब स्वायत्तता होती है, सेल्फ गवर्नमेंट होती है। इसे आप फ्रीडम कह सकते हो, इसे आप कह सकते हैं इंडिपेंडेंस, और इसे आप कह सकते हैं सेल्फ गवर्नमेंट। ये सब चीजें आप यहां पे कह सकते हैं सेल्फ गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये इस चीज को खतरा पैदा करेगा, किसका? Of those agencies, in agencies. Those agencies कौन सी हो गई? सीबीआई हो गया, ईडी हो गया। अब समझना काम की बातें, द न्यू लॉ वर्ब है विल कॉम्प्रोमाइज, दे वर्ब है कंप्लीट, ठीक। अनटिल है वो टाइम बताता है, इसका मतलब जब तक कि न, इस अर्थ में आएगा, टाइम के लिए आता है। एक अनलेस होता है, अनलेस शर्त के लिए आता है। दोनों नेगेटिव वर्ड्स हैं तो अनटिल के साथ में नोट नहीं लगा सकते आप। सीरियसली है वो एडवर्ब है, ठीक है। इसके बाद में दोज है वो डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, इसके बाद में नाउन लगा रखा है, इसलिए अगर आगे नाउन नहीं होता तो इसे कहा जाता डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। यहां तक की बात अगर करें तो वो नया कानून, उसकी विशेषता बताई है, वो कानून जो कि ऑथोराइज कर रहा है, अधिकृत कर रहा है, अधिकार दे रहा है किस चीज के, सर्विसेज के एक्सटेंशन के, कि सेवा जो है आपका कार्यकाल उसका बढ़ जाएगा। और किसकी सेवाएं, जो सीबीआई और ईडी के डायरेक्टर्स हैं, हेड्स हैं, उनकी सेवाएं। कब तक? जब तक कि वो कंप्लीट ना कर दें पूरे पांच साल का कार्यकाल, टेन्योर मतलब कार्यकाल। तो ये जो नया कानून है वो गंभीर रूप से सीरियसली, बिल्कुल सही बात है ये कि ये <coughs> खतरा पैदा करेगा इन एजेंसीज की जो फ्रीडम है, स्वायत्तता है उसको। It goes against the spirit, spirit का मतलब यहां पे इनर कैरेक्टर है। तो ये जो चीज आई है ना, ये बिल्कुल खिलाफ है। किसके खिलाफ जा रही है? ये खिलाफ है जो spirit of the Supreme Court judgment. Supreme Court ने एक निर्णय दिया था, ठीक है, कौन से केस में? इस केस में, Vineet Narayan versus Union of India 1997 का केस है। इस केस में जो निर्णय दिया था उसके बिल्कुल खिलाफ ये लॉ है, ठीक। उस कानून में, इस निर्णय में क्या हुआ था, तो विच आ रहा है इस निर्णय के लिए, इसमें यह हुआ था let down, let down lay down के सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब है फॉर्मुलेट। इसमें निरूपित किया गया था क्या? अ डिक्टम, डिक्टम का मतलब है डिक्री या ऑर्डर। डिक्टम वैसे सिद्धांत भी होता है, लेकिन यहां पे इसका मतलब है डिक्री या ऑर्डर। तो इसमें एक, एक आदेश है, उसको निरूपित किया गया था। क्या? दैट कंजंक्शन हो गया कि, कि जो डायरेक्टर्स हैं, जो निदेशक हैं सीबीआई और ईडी के, should have a minimum tenure of two years, उनको कम से कम दो साल का कार्यकाल दिया जाएगा, ठीक है भाई। फिर समझना, तो ये जो कानून है नया, ये बिल्कुल खिलाफ है किसके? सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के। जजमेंट ये वाला है। इस जजमेंट में ये था कि इसमें एक आदेश दिया गया था कि भाई डायरेक्टर्स जो हैं इन दोनों संस्थाओं के, उनका कार्यकाल कम से कम कितने वर्ष का होगा? दो साल का होगा। दिस वॉज टू प्रिवेंट, ये किस लिए था? ये इसलिए था, दिस वॉज ये था किसके लिए? रोकने के लिए। क्या? उनका सडन ट्रांसफर, कि कम से कम दो साल तो रहेंगे उस पद पर। इसका मतलब अचानक से आप दो साल पहले उनका ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। तो ये उनके अचानक ट्रांसफर को रोकने के लिए था। आउट ऑफ ऑफिस ट्रांसफर कहां से? उनके ऑफिस से, ठीक है।
If their functioning goes against, कब? यदि उनका कार्य, देयर आ रहा है उन डायरेक्टर्स के लिए, सीबीआई और ईडी डायरेक्टर्स के लिए आ रहा है, तो उनकी जो कार्य है यदि वो खिलाफ है किसके, the interest of the regime of the day. Regime का मतलब होता है सिस्टम या गवर्नमेंट, सिस्टम या गवर्नमेंट। अभी आप सीधा सीधा इसको सरकार पढ़ लीजिए, और ऑफ द डे का मतलब वर्तमान, तो जो भी उस समय की सरकार है उसके हितों के खिलाफ अगर वो काम कर रहे हैं डायरेक्टर्स, तो उनका ट्रांसफर कर दिया जाता है सरकारों के द्वारा, तो उसको रोकने के लिए ऐसा किया गया था। जिसकी वर्ब वॉज है, देयर फंक्शनिंग की वर्ब गोज है, ठीक है। इसके बाद देखिए वाइल इट डिड नॉट, अब वाइल से स्टार्ट है तो दो उपवाक्य हैं, एक ये रहा, इसके बाद दूसरा उपवाक्य स्टार्ट होगा, दोनों उपवाक्य एक दूसरे के विरोध में होंगे। तो while it did not specifically bar, bar का मतलब है रेस्ट्रिक्ट करना, रोकना। बहुत आसान सा एडिटोरियल है, बस आप वर्ड्स लिखते चलें और जैसे बता रहा हूं वैसे पढ़ने की हैबिट डेवलप करें, क्योंकि ये एक तरीका है जिससे आप एग्जाम में अच्छा स्कोर करोगे, अंडरस्टैंडिंग डेवलप करोगे। तो वाइल से दो क्लोज कनेक्ट होते हैं, दो उपवाक्य कनेक्ट होते हैं, दोनों एक दूसरे के विपरीत बातें करते हैं। While it did not specifically bar longer terms और एक्सटेंशंस, अब कह रहे यद्यपि ये जो चीज है ये इसने विशेष रूप से स्पेसिफिक तरीके से ना तो लॉन्गर टर्म्स को रेस्ट्रिक्ट किया और ना ही एक्सटेंशंस को भी। जो रूल था सुप्रीम कोर्ट का, इसने ना तो ये कहा कि भाई हम लॉन्गर टर्म्स मतलब लंबे समय तक इस पद पर ये व्यक्ति रह सकते हैं, दो साल के बाद भी रह सकते हैं, इस चीज़ को इसने बार नहीं किया, रेस्ट्रिक्ट नहीं किया, और ना ही कोई एक्सटेंशंस को कि इनको दो साल है उसके बाद में एक्सटेंशन दे दिया जाएगा, इस चीज़ को, बात एक ही है, चाहे लॉन्गर टर्म्स हो एक्सटेंशंस हो, इनको इसने बार नहीं किया। फिर भी अब ये नया उपवाक्य है तो विरोध करेगा द प्रोस्पेक्ट, प्रोस्पेक्ट का मतलब है पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी। फिर भी जो संभावना है किसकी, getting an annual extension, annual मतलब वार्षिक, एक्सटेंशन का मतलब विस्तार, तो एनुअल एक्सटेंशन को प्राप्त करने की जो संभावना है कैन बी एन इंसेंटिव, वो एक एनकरेजमेंट हो सकता है। इंसेंटिव मतलब प्रोत्साहन, किसके लिए, डिस्प्लेइंग रेजिम लॉयल्टी, ये दिखाने के लिए कि आप उस सरकार के प्रति वफादार हैं। किस चीज में दिखाएंगे आप ये, in the discharge of their duties. Discharge of duty का मतलब है कर्तव्य निर्वहन, अपना कार्य पूरा करके, ठीक है। <coughs> तो हालांकि इसके अंदर स्पेसिफिकली कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं था लॉन्गर टर्म्स या एक्सटेंशन को लेकर, फिर भी जो संभावना थी किस चीज की, एनुअल एक्सटेंशन को, एनुअल एक्सटेंशन की संभावना प्राप्त करने की संभावना है कि हर वार्षिक रूप से आपको एक्सटेंशन दिया जाता रहेगा, उसकी जो संभावना है वो एक एनकरेजमेंट हो सकता है किसके लिए, आ, कि आप उस शासन के प्रति, उस सरकार के प्रति वफादार हैं और किस चीज में, अपने ड्यूटी के निर्वहन में, ठीक है।
सिग्निफिकेंटली मतलब महत्वपूर्ण बात है, इंपॉर्टेंटली भी कह सकते हो यहाँ पे। In the case of the present director of enforcement, तो कह रहा है ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि ये जो केस है, किसका केस है, वर्तमान जो निदेशक हैं ईडी के, प्रवर्तन निदेशालय के, नाम है इनका एस के मिश्रा, और इसके लिए दे दिया हु, तो ये वो व्यक्ति हैं was appointed for 2 years, जिनको 2 साल के लिए अपॉइंट किया गया। कब की बात है, नवंबर 2018 में। याद रखिएगा जब भी आप किसी डेट की बात करते हो तब तो लगाते हैं ऑन, जब आप मंथ की बात करते हो तो लगाते हैं इन, जब आप ईयर की बात करते हो तो लगाते हैं इन। अगर ये नवंबर नहीं होता, केवल ये होता 2018, तब भी इन लगता। नवंबर आ गया इस कारण भी इन है। ये रिलेटिव प्रोनाउन है, इसका संबंध पहले वाले शब्द से होता है, तो इसीलिए इसके बाद में वॉज अपॉइंटेड दे रखा है, ठीक है। तो ये बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि वर्तमान जो अभी डायरेक्टर हैं जिनका नाम एस के मिश्रा है, इनको अपॉइंट किया गया था 2 साल के लिए नवंबर 2018 में। उनकी सर्विसेज को एक्सटेंड किया गया एक आदेश के द्वारा नवंबर 13 2020 को। 13 नवंबर 2020 को एक इन्होंने आदेश निकाला और इस आदेश के द्वारा उनकी सेवाओं को बढ़ा दिया गया, विच अमेंडेड, अभी आदेश है उसके लिए विचार है। ये आदेश जो है इसने क्या किया, संशोधन किया। अमेंड का मतलब ऑल्टर करना, चेंज करना, संशोधन करना। The original term of appointment, जो एक मूल रूप से टर्म ऑफ अपॉइंटमेंट होता है, नियुक्ति की अवधि होती है, वो 2 साल रहती है, उसको चेंज करके कर दिया कितना, 3 साल, ठीक है। दैट द चेंजेस, चेंजेस की वर्ब वर है, ये जो चेंजेस हैं were brought in, bring in मतलब इंट्रोड्यूस करना, लिख लीजिएगा ये एक फ्रेजल वर्ब जो है ब्रिंग इन, इसका मतलब होता है इंट्रोड्यूस करना। ब्रिंग इन का मतलब क्या होता है, इंट्रोड्यूस करना। तो कह रहा है कि जो, जो चेंजेस हैं वो चेंजेस लाए गए थ्रू द ऑर्डिनेंस, किस माध्यम से, ये जो थ्रू है प्रेपोजिशन, ये बड़ा काम का प्रेपोजिशन है, इसका प्रयोग हम माध्यम के लिए करते हैं। जिस भी मीडियम से आप कहीं तक पहुँचते हैं उसके लिए थ्रू का प्रयोग किया जाता है। तो ये जो चेंजेस हैं वो लाए गए किसके माध्यम से, एक अध्यादेश के माध्यम से। अध्यादेश का मार्ग अपनाया गया। जब भी कोई सरकार कोई आदेश पारित करती है उसे कहते हैं ऑर्डिनेंस, अध्यादेश। कोई अधिकारी है, अथॉरिटी है, उसके द्वारा आदेश पारित किया जाता है तो उसको बोलते हैं ऑर्डिनेंस। तो एक आदेश के माध्यम से ये चेंजेस लाए गए। कब की बात है, नवंबर में। अब ये जो पूरी कहानी है इसके लिए इसने लगा दिया दैट, इस पूरे क्लोज के लिए दैट आ रहा है, इसकी वर्ब है रेजेज। रेज के बारे में क्या जानते हैं आप, नहीं जानते हैं तो जान लीजिए, रेज है वो ट्रांजिटिव वर्ब होती है, इसके बाद हमेशा ऑब्जेक्ट लगता है। तो रेज की ऑब्जेक्ट देखिए डाउट दे रखा है। तो ये जो चीज हुई है ना, ये शक पैदा करता है। क्या शक, कि क्या जो गवर्नमेंट है वो कीन है, कीन का मतलब ईगर, क्या ये उत्सुक है, क्या ये रुचि ले रही है किस चीज में, retaining him at the helm, कि क्या वो उसे बनाए रखना चाहती है, रिटेन करना चाहती है मतलब बनाए रखना। एट द हेल्म का मतलब क्या होता है, <clears throat> एट द हेल्म का मतलब है इंचार्ज। तो क्या ये इनको इंचार्ज बनाए रखना चाहती है। फिर देखना कि जो बदलाव हैं वो लाए गए ऑर्डिनेंस रूट के माध्यम से नवंबर के अंदर, और ये जो चीज हुई है ये एक डाउट पैदा करती है कि क्या गवर्नमेंट जो है वो रुचि ले रही है उन्हें बनाए रखने में इंचार्ज के पद पर।
Given that the central agencies have drawn much criticism, अब ये गिवन दैट का मतलब है ऐसा कर देखते हुए, कंसिडरिंग के अर्थ में आ रहा है। किस अर्थ में आ रहा है? कंसिडरिंग, इसे देखते हुए। ये काफी बार हम चर्चा कर चुके हैं गिवन और गिवन दैट। गिवन का मतलब कंसिडरिंग, गिवन दैट भी कंसिडरिंग, गिवन दैट कंजंक्शन है क्योंकि दैट कंजंक्शन यहां पे आ रहा है, खाली गिवन आता है तो वो प्रेपोजिशन होता है। तो क्या देखते हुए, central agencies have drawn out much criticism, कि जो केंद्रीय एजेंसी जैसे सीबीआई हो गया, ईडी हो गया, इन्होंने बहुत ज्यादा आलोचनाएं झेली हैं। ये जो ड्रॉन है वो ड्रॉ की थर्ड फॉर्म है, ड्रॉ, फिर सेकंड फॉर्म इसकी होती है ड्रू, और थर्ड फॉर्म इसकी बनती है ड्रॉन। अच्छा, ड्रॉ का मतलब यहां पे अट्रैक्ट होता है, खींचना, अपनी तरफ खींचना। तो यहां पे कह रहा है ये देखते हुए कि जो केंद्रीय एजेंसीज है उनकी आलोचनाएं काफी हुई हैं, किसके लिए? उनके फोकस के लिए। फोकस किस पर? पर्सोनेजेस, ये होता है इंपॉर्टेंट पर्सन, कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति है, वीआईपी है, उसके लिए यूज करते हैं पर्सोनेज, इंपॉर्टेंट पर्सन, क्योंकि इनका ध्यान केंद्रित होता है उन महत्वपूर्ण व्यक्तियों पर, उन वीआईपीज पर जो कि संबंधित है ऑपोजिशन पार्टीज पर। ये छापा डालेंगे, ये कोई, अ, केस चलाएंगे तो इन्हीं के खिलाफ चलाएंगे जो अपोजिशन पार्टीज के बड़े-बड़े नेता हैं उनके खिलाफ। सच ए मेजर, तो ये जो एक कदम है, कौन सा कदम? ये जो नया कानून वाला कदम है, विल बी सीन, इसको देखा जाएगा एज ए रिवॉर्ड, किसके लिए? कि ये एक पुरस्कार है। किसके लिए पुरस्कार है? फॉर गाइडेड फंक्शनिंग, कि जो आप काम कर रहे हो और काम कैसा, जैसा आपको गाइड किया गया वैसा काम। आपको सरकार ने कहा इस तरीके से काम करना है, वैसा ही आप काम कर रहे हो, तो आपको उसका रिवार्ड मिल रहा है, आप उस पद पर लंबे समय तक बने रह सकते हो। इंस्टीड ऑफ, इंस्टीड में ऑफ लगता है, किसकी बजाय? नेसेसिटी, की आवश्यकता तो नहीं है इस चीज की, to keep on going investigations on track, कि भाई आवश्यकता इसलिए कि वर्तमान में जो कोई जांच चल रही हो वो जांच बिल्कुल सही रास्ते पर चले, जिस अधिकारी के हाथ में जांच है वो अंजाम तक पहुंचे, इसलिए आपने नहीं बढ़ाया है, बल्कि इसलिए बढ़ाया है कार्यकाल कि आप चाहते हैं कि आपको, आप सरकार के फेवर में काम करें और उसका एक रिवॉर्ड आपको मिल रहा है। ठीक है, तो सच के बाद जब नाउन लगाते हो तो नाउन के पहले ए या एन लग सकता है अगर वो काउंटेबल है, सिंगुलर काउंटेबल है तो। तो द सेंट्रल एजेंसीज की वर्ब हैव ड्रॉन है, अ मेजर है इसकी वर्ब विल बी सीन है, और विल बी सीन पैसिव है क्योंकि बी के साथ थर्ड फॉर्म है, इंस्टीड के साथ में ऑफ लगेगा, ऑनगोइंग का मतलब कंटिन्यूअस होता है, एडजेक्टिव के फॉर्म में है, इन्वेस्टिगेशंस नाउन है। ठीक है, ऑन ट्रैक का मतलब सही रास्ते पर होना। आगे देखिएगा, एज इट इज, जैसा कि ये है, एज इट इज जैसा कि ये है, द फिक्स्ड टेन्योर, जो फिक्स्ड, जो निश्चित अवधि है किसके लिए, सर्टेन पोस्ट। सर्टेन जहां लगा रहे हो वहां पे नाउन लगता है प्लूरल, अगर असर्टेन लगाते हो तो नाउन लगता है सिंगुलर। ये दोनों चीज ध्यान रखिएगा, सर्टेन लगाते हो तो नाउन लगता है प्लूरल, असर्टेन लगाते हो तो नाउन लगता है सिंगुलर, ठीक है। तो जैसा कि है जो फिक्स्ड टेन्योर है अधिकतर पोस्ट के लिए, सर्टेन पोस्ट, सर्टेन मतलब ऐसा नहीं है कि निश्चित, वैसे सर्टेन निश्चित होता है लेकिन यहाँ पे इसका निश्चित नहीं है, इसका मतलब कुछ ऐसी पोस्ट हैं, ये एक एग्जाम्पल देने के लिए यूज किया गया है। तो कुछ पोस्ट हैं जिनके लिए फिक्स्ड टेन्योर जो है उसका मतलब क्या है, फिक्स्ड टेन्योर का मतलब है देयर सुपरएन्युएशन। सुपरएन्युएशन का लिख लीजिएगा मतलब, काफी अच्छा वर्ड, इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में पूछ सकते हैं। रिटायरमेंट इसका मतलब है सेवानिवृत्ति। तो उनका जो सुपरएन्युएशन है, उनके जो रिटायरमेंट है विद इन दैट पीरियड, उसी समय अवधि के दौरान will not end their term, वो उनको उसके मतलब कह सकते हैं उनका टर्म जो है खत्म नहीं करेगा। तो जैसा कि ये है, अब सर समझा रहा है कि इसका मतलब क्या होगा, एक्सटेंशन का मतलब क्या है कि जो फिक्स्ड टेन्योर दे रखा है कुछ पोस्ट के लिए, सर्टेन पोस्ट के लिए, जैसे सीबीआई के डायरेक्टर के पद की पोस्ट, ईडी के डायरेक्टर के पद की पोस्ट, ये जो मतलब ये पद है, इनके लिए जो फिक्स्ड टेन्योर है इसका मतलब ये है कि उनका जो रिटायरमेंट है उस अवधि के दौरान वो भी उनके टर्म को एंड नहीं करेगा। आप दो साल के लिए हैं, तीन साल के लिए हैं या पाँच साल की बात आप कर रहे हो, रिटायरमेंट एज भी आ गई तब भी आपका कार्यकाल एंड नहीं होगा, पूरा कार्यकाल करके ही आप कार्यकाल एंड माना जाएगा। इन इफेक्ट प्रभावी रूप से there is an implied extension, इसकी वर्ब इज है, एक्सटेंशन है नाउन, इंप्लाइड एडजेक्टिव, एन है डिटर्मिनर और देयर से स्टार्ट है इसलिए इज पहले है बाद में करता है। इंप्लाइड का मतलब जो निहित अर्थ जिसका होता है, ठीक है, जो हिडन है, जिसके मतलब बारे में केवल आपको एक संकेत मात्र दिया गया है, स्पष्ट नहीं है। तो एक इंप्लाइड एक्सटेंशन है, मतलब कहें कि इसके अंदर एक चीज निहित है, वो क्या है, एक्सटेंशन फॉर एन ऑफिसर, कि आप एक ऐसे अधिकारी को जिसको अपॉइंट किया गया है to one of these protected post, कहां पर अपॉइंट किया गया है, अपॉइंट जिसके लिए किया गया है उसके लिए टू लगेगा, मतलब अपॉइंट जिस पद पर आप हुए हो वहां पे टू लगेगा। अपॉइंट कहां हुए हो, इन प्रोटेक्टेड पोस्ट में से किसी एक पर, ये कुछ सुरक्षित पद हैं, ठीक है, ये कुछ प्रोटेक्टेड पोस्ट हैं, उनमें से किसी एक पद पर कोई व्यक्ति नियुक्त हुआ है तो उसके लिए जो एक्सटेंशन है, if the appointment comes within two years, यदि नियुक्ति दो साल के भीतर आती है उनके रिटायरमेंट के, उनके सेवानिवृत्ति के, तो प्रभावी रूप से इसका अर्थ है कि एक्सटेंशन मिलेगा ऑफिसर को जिसको नियुक्त किया गया है इनमें से किसी एक पोस्ट पर, यदि नियुक्ति दो साल के भीतर आती है रिटायरमेंट के तो, ठीक है। एन इंप्लाइड एक्सटेंशन की वर्ब इज और द अपॉइंटमेंट की वर्ब कम्स, अपॉइंटमेंट में टू लगता है, ये काम की बातें थी। बाकी दीज डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, इसकी वर्ब है, इसकी नाउन जो है वो ये है, प्रोटेक्टेड यहाँ पे एडजेक्टिव है, क्वालिफाई कर रहा है, मॉडिफाई कर रहा है पोस्ट को। ए फर्दर एक्सटेंशन, आगे के जो एक्सटेंशन है, फर्दर है डिटर्मिनर, एक्सटेंशन है नाउन, ठीक है। फर्दर मतलब आगे होता है, एक होता है फार्दर, फार्दर का मतलब होता है, अ, दूर, ठीक है। तो एक फर्दर एक्सटेंशन जो है आगे जो एक्सटेंशन है दैट विल टेक प्लेस, कौन सा? वो एक्सटेंशन दैट रिलेटिव प्रोनाउन जो कि will take the officer services well beyond superannuation. तो आगे जो एक्सटेंशन मिलेगा वो एक्सटेंशन जो कि ऑफिसर्स के सेवाओं को आगे लेकर जाएगा, किससे आगे? उनके सेवानिवृत्ति के बाद में भी वो सेवा कर पाएंगे, सर्विस में रह पाएंगे। सुपरएनुएशन क्या होता है? सेवानिवृत्ति, बियॉन्ड एक प्रेपोजिशन है, इसका मतलब उसके परे। और ऑफिसर्स देखो प्लूरल दे रखा है, प्लूरल अगर हो एस और ई एस से एंड हो तो फिर अपोस्ट्रोफी लास्ट में लगाते हैं, ठीक है। दैट टू वन ईयर, और वो भी एक साल एट ए टाइम, एक ही समय पर, ठीक है। विल रेंडर, अब इसका मतलब क्या होगा? ये इसकी वर्ब है, इसका मतलब ये होगा ये बना देगा। रेंडर का मतलब होता है कोज या मेक, लिख लीजिएगा। रेंडर का मतलब है ये कारण बनेगा या फिर बना देगा। क्या बना देगा? The heads of two investigating agencies, जो दो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज है सीबीआई और ईडी, उनके हेड्स को बना देगा क्या? अनएक्सेप्टेबली बिहोल्डन, कि ये, अ, ऋणी रहेंगे, ये कृतज्ञ रहेंगे, और ये कृतज्ञता जो है अनएक्सेप्टेबल है। आप किसी के प्रति, आप एक सौ, एक, एक इंडिपेंडेंट एजेंसीज के पा-, एजेंसी के पार्ट हैं, तो आप किसी के प्रति किसे कैसे एहसानमंद रह सकते हैं? तो ये कृतज्ञ रहेंगे। बिहोल्डन का लिख लीजिएगा। इनडेटेड, इसका मतलब है इनडेटेड, या फिर इसका मतलब है ग्रेटफुल, ठीक है, कृतज्ञ, आभारी। किसके? गवर्नमेंट के, सरकार के। तो आगे जो एक्सटेंशन है जो कि ऑफिसर्स की सर्विस को रिटायरमेंट के बाद भी लेकर जाएगा, एक्सटेंशन का मतलब सर्विसेज में थोड़ा सा और बढ़ा दिया कार्यावधि, और इससे क्या होगा कि आप रिटायर हो गए उसके परे भी आप बने रहोगे, ठीक है, और वो भी एक साल। तो इसका मतलब ये है कि जो ये दो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज है सीबीआई और ईडी, उसके जो हेड्स हैं वो उसको बना देगा <clears throat> क्या कि ये गवर्नमेंट के प्रति एहसानमंद रहेंगे। और ये बात क्या है, ये स्वीकार करने योग्य बात नहीं है, ऐसा नहीं होना चाहिए। अनएक्सेप्टेबली एडवर्ब है, बिहोल्डन एडजेक्टिव है। Also in mister Mishra's case, ये बात भी है, ऑल्सो सेंटेंस के स्टार्ट में भी आ सकता है, मैन वर्ब के पहले भी आता है, हेल्पिंग वर्ब के बाद में आता है। तीन कंडीशंस याद रखें, या तो सेंटेंस के स्टार्ट में, दूसरा मैन वर्ब के पहले या हेल्पिंग वर्ब के बाद में, एक लिंकिंग वर्ब होती है is am are was were, इसके ठीक बाद में, ठीक है। मिस्टर मिश्रा के केस में यह बात भी है कि सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया, इनकार कर दिया, डिक्लाइन कर दिया। इंटरफेयर विद, इंटरफेयर में विद लगेगा। <clears throat> किस चीज के लिए इंटरफेयर? हस्तक्षेप करने में। हस्तक्षेप किस चीज का? द वन ईयर एडिशन, कि एक साल जो आप अतिरिक्त जोड़ रहे हो ओरिजिनल टर्म में, वो चीज में हस्तक्षेप नहीं होगा, अपॉइंटमेंट का जो एक साल है, ठीक है। फिर समझिए मिस्टर मिश्रा के केस में यह भी है कि सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इनकार किस बात से कर दिया कि सुप्रीम कोर्ट हस्तक्षेप नहीं करने करेगा। किस चीज में हस्तक्षेप नहीं करेगा? कि जो ओरिजिनल टर्म ऑफ अपॉइंटमेंट है, नियुक्ति जब उनकी हुई थी, जितनी अवधि के लिए हुई थी, उसमें एक साल आप जोड़ रहे हो, उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा। बट ऑल्सो सेड, बल्कि ये भी कहा दैट की extension of tenure granted to officers, कि जो ऑफिसर्स को टेन्योर ग्रांट किया जाता है, ग्रांट मतलब स्वीकार करना, जो कार्यावधि, जो समयावधि के लिए पोस्ट दी जाती है ऑफिसर्स को, उनका जो एक्सटेंशन है, और ऑफिसर्स कौन से, तो ये हु रिलेटिव प्रोनाउन लगा के बता रहा है, वो ऑफिसर्स जो कि जिन्होंने कि प्राप्त किया है। अटेन का मतलब क्या है? अटेन का मतलब है प्राप्त करना, ऑब्टेन। वो ऑफिसर्स जिन्होंने कि प्राप्त किया है क्या, the age of superannuation, retirement की एज उन्होंने प्राप्त कर ली है, रिटायरमेंट की एज में वो आ गए हैं। Should be done only in rare and exceptional cases, ये एक्सटेंशन जो है ये किया जाना चाहिए, इसकी वर्ब शुड बी डन है, पैसिव वॉइस है, ओनली केवल एक रेयर केस में, ये एक्सेप्शनल केस मतलब कुछ अपवाद स्वरूप कुछ केस होते हैं वहां पे तो कर सकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं कर सकते। तो मिस्टर मिश्रा के केस में सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया कि वो इंटरफेयर, डिक्लाइन टू इंटरफेयर, इनकार कर दिया कि इंटरफेयर नहीं करेगा जो एक साल का तो अतिरिक्त जो एक जोड़ रहे हो आप एक्सटेंशन उसमें, बल्कि ये भी कह दिया कि जो आप ऑफिसर्स को जो टेन्योर ग्रांट किया जाता है उसमें जो आप एक्सटेंशन की बात कर रहे हो, वो ऑफिसर जिन्होंने रिटायरमेंट की एज ले ली है, ये extension should only be in rare and exceptional cases, ये केवल रेयर केस में और एक्सेप्शनल केसेस में होना चाहिए। And that the further extension should only be for a short period, और ये भी कहा कि जो आगे का एक्सटेंशन होगा वो केवल कितने समय के लिए होगा, थोड़े समय के लिए ही होगा। इट ऑल्सो मेड इट, अच्छा ये सेंटेंस पूरा हो गया पहले, <clears throat> और ये भी कहा कि the further extension, extension noun, ये डिटर्मिनर, इसकी वर्ब है शुड बी, तो ये केवल होगा शॉर्ट पीरियड के लिए। It also made it clear, ये कोर्ट के लिए आ रहा इट, और देखो ऑल्सो का प्रयोग मेन वर्ब के पहले हो गया, इसने ये भी स्पष्ट कर दिया दैट की no further extension shall be granted to him, कि आगे उसको कोई भी एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा। ठीक है, आगे और ज्यादा एक्सटेंशन उसको नहीं, मतलब शॉर्ट पीरियड के लिए ही होगा, दुर्लभ केस में होगा, अपवाद स्वरूप कुछ केसेस है वहां पे होगा, और उसके बाद उसको कोई एक्सटेंशन, एक बार अगर एक्सटेंशन मिल गया तो आगे उसको और आगे एक्सटेंशन नहीं मिलेगा। इट इज पॉसिबल, ये संभव है, that the government will abide by, abide by का मतलब होता है स्टिक टू, या फिर आप इसे कह सकते हैं कंप्लाई विद, मतलब आज्ञा का पालन करना, ये मतलब होता है इसका। तो ये संभव है कि गवर्नमेंट जो है वो पालन करेगी इस आदेश का, and not give the benefit of the amendment, और इस संशोधन का बेनिफिट नहीं देगी मिस्टर मिश्रा को। ठीक है, तो ये जो अमेंडमेंट करके गवर्नमेंट ने अध्यादेश जारी किया है ना कि नया कानून बना दिया, अध्यादेश जारी कर दिया कि आप पाँच साल तक आप बने रह सकते हो, तो इसका बेनिफिट नहीं देगी। तो ये संभव है कि गवर्नमेंट जो है इस आदेश का, जो ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उसका पालन करेगी और अमेंडमेंट का बेनिफिट जो है वो नहीं देगी मिस्टर मिश्रा को। But it does not render, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है the act of authorizing year on year extensions to future appointees any less detrimental to the public interest. Detrimental लिख लीजिएगा, हार्मफुल। डेट्रीमेंटल का हार्मफुल होता है, इंजूरियस होता है।
अच्छा, एक बात ये ध्यान रखना कि इनमें टू लगता है। कभी आपने सिगरेट के पैकेट पर या वाइन की बोतल पर देखा होगा इंजूरियस टू हेल्थ, तो वो टू लगता है इसमें। अच्छा, यह नहीं बनाता है, रेंडर का मतलब कोज या मेक है, तो यह नहीं बनाता है इस द एक्ट ऑफ ऑथराइजिंग के जो कार्य है किस चीज का, ऑथराइज करने का, ईयर ऑन ईयर एक्सटेंशन, कि आप अधिकृत कर रहे हो, आप सही बना रहे हो, कि साल दर साल आपको एक्सटेंशन दिया जा रहा है, साल दर साल आपकी सेवाओं को बढ़ाया जा रहा है। तो फ्यूचर अपॉइंटीज मतलब भविष्य में जो भी इस पद पर नियुक्त होते हैं उन लोगों के लिए। तो ये कह रहा है कि लेकिन यह, ये जो हर साल एक्सटेंशन वाली प्रक्रिया है फ्यूचर अपॉइंटीज के लिए, ऐसा नहीं है कि ऐसा कर देने से ठीक है, ये बात तो ठीक गवर्नमेंट मान लेगी इस बात को शायद कि गवर्नमेंट मिस्टर मिश्रा को ये बेनिफिट नहीं देगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये कम खतरा है किसके लिए, पब्लिक इंटरेस्ट में, लोगों के हित में, भविष्य के अपॉइंटीज को भी आप ऐसे इस नियम के माध्यम से, इस कानून के माध्यम से ऐसे साल दर साल एक्सटेंशन देते रहोगे तो ये पब्लिक हित में नहीं होगा। ईयर ऑन ईयर का ध्यान रखें कि जब दो एक जैसी नाउन दे रखी है आपको, बीच में प्रेपोजिशन है, दोनों नाउन सिंगुलर आएगी, ये भी सिंगुलर और ये भी सिंगुलर। दो एक जैसी नाउन बीच में प्रेपोजिशन हो तो दोनों ही कैसी होंगी, सिंगुलर होंगी, ठीक है। The protection given by a fixed tenure and the use of a high ranking committee, तो कह रहा है प्रोटेक्शन, सुरक्षा, कौन सा सुरक्षा जो दी गई है, ये, ये आपका पोस्ट पोज्ड एडजेक्टिव हो गया। जब नाउन के बाद एडजेक्टिव लगाते हो तो उसे पोस्ट पोज्ड एडजेक्टिव कहा जाता है। तो वो सुरक्षा जो दी गई है किसके द्वारा, एक फिक्स्ड टेन्योर, एक निश्चित समयावधि आपको दी जाती है कि इतने समय तक आप पद पर रहोगे। And the use of a high ranking committee, और जो इस्तेमाल है किसका, हाई रैंकिंग कमेटी का, किस लिए, अपॉइंटमेंट्स को रेकमेंड करने के लिए। समिति बनती है, वो बताती है कि किसको अपॉइंट करना है इस पोस्ट पर। एंड ट्रांसफर्स, ठीक है, और ट्रांसफर किसके करने हैं, इसका मतलब ये है टू डाइल्यूट, डाइल्यूट का मतलब है वीकन, कमजोर कर देना। इसका मतलब मायने ये था कि ये कमजोर करने के लिए था किस चीज को, डॉक्ट्राइन ऑफ प्लेजर। डॉक्ट्राइन मतलब सिद्धांत, प्लेजर मतलब खुशी, मतलब इस पद पर बने रहकर कोई व्यक्ति बहुत ही गौरवान्वित महसूस करता है, बहुत बड़ा पद है। इंप्लिसिट का मतलब जो निहित है, हिडन है इन सिविल सर्विस, ठीक है, तो सिविल सर्विस में इस प्रकार का जो ये एक खुशी मिलती है उसको आप कमजोर कर रहे हो, उसको क्षीण कर रहे हो। तो जो प्रोटेक्शन दिया गया है फिक्स टेन्योर के द्वारा, उसके बाद जो यूज होता है हाई रैंकिंग कमेटी का किस लिए, सिफारिश करने के लिए अपॉइंटमेंट्स और ट्रांसफर्स को, इसका अर्थ ये था कि आप, अ, डाइल्यूट करना चाहते हो डॉक्ट्राइन ऑफ प्लेजर को, जो कि सिविल सर्विस में निहित होता है। इंप्लिसिट का ऑपोजिट होता है एक्सप्लिसिट। हाउएवर, हालांकि इट मे बी ब्रीच्ड, इस चीज का उल्लंघन हो सकता है, इस चीज को वायलेट किया जा सकता है। ब्रीच का मतलब होता है वायलेट।
ब्रीच से मतलब होता है वायलेट या फिर इन्फ्रिंज, ठीक है, इस चीज का उल्लंघन हो सकता है। If the extension allowed in exceptional circumstances become the rule, कब? यदि एक्सटेंशन जो अलाउ किया जाता है अपवाद स्वरूप परिस्थितियों में, सर्कमस्टेंसेस परिस्थितियां एक्सेप्शनल एडजेक्टिव है, A L ending words generally adjective होते हैं, यदि वो रूल बन जाए, भाई अपवाद स्वरूप स्थितियां हैं, आपातकाल की स्थितियां हैं, कुछ ऐसी स्थिति आगे दुर्लभ कंडीशन आ गई कि आपको एक्सटेंशन देना पड़ेगा, तो अब तक तो ठीक है, ठीक है, लेकिन यदि आपने इसको रूल बना दिया तो इस चीज़ का उल्लंघन हो सकता है, ठीक है भाई। तो ये आपका हो गया है आज के इस एडिटोरियल में। मुलाकात होगी अब कल एक नए सेशन के साथ, ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा और एक लाइक हमेशा आपसे एक्सपेक्ट करता हूँ। साथ में पिछले सेशंस को रिवाइज करके ही नेक्स्ट सेशन पर आप आएँ ताकि आपको और बेहतर चीज़ें समझ में आएँ, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट रहे। ठीक है भाई, मिलते हैं कल शाम पाँच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक्स अ लॉट।